नमस्कार दोस्तों, मैं केसी साहू सर आज आप लोगों के लिए BODMAS से संबंधित चार ऐसे प्रश्न लाया हूं ना जिसमें कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन वीडियो को आप पूरा देखेंगे ना तो आपको बहुत आसानी से समझ आ जाएगा। चलिए, मैंने आपके लिए चार प्रश्न लाए हैं, लेकिन चारों प्रश्नों में सबसे पहला प्रश्न ये वाला है जिसका उत्तर यदि आपको पता है ना तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हालांकि मैंने यहाँ पर चार ऑप्शन लिख रखे हैं। प्रश्न को पहले ध्यान से देख लीजिएगा। तीन, फिर ब्रैकेट में वन प्लस टू है, उसके बाद ब्रैकेट बंद, उसके बाद तीन फैक्टोरियल है। अब इसका उत्तर क्या होगा? यहां पर मैंने उत्तर में लिखा है सत्ताईस लिखा है, सत्ताईस फैक्टोरियल लिखा है, फिफ्टी फोर लिखा है और नाइन लिखा है। इन चारों ऑप्शन में आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों ये सभी प्रश्न बहुत ही मजेदार है, तो मैं इस प्रश्न को बाद में बताऊंगा। और दोस्तों आपको यदि इसका उत्तर पता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, या फिर वीडियो को यहीं रोक दीजिए और थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए, फिर उसका सही उत्तर कमेंट कीजिएगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको कुछ प्रश्न और दिखा दूं। यहां पर देखिए हमने कुछ अलग टाइप के प्रश्न लिए हैं और आज के जो सभी प्रश्न हैं वो बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं, तो सभी प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। अगर हमें कुछ ऐसे प्रश्न दे दिया जाए केवल और केवल भाग की संक्रिया दिया हो तो हम इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं। हालांकि इस प्रकार के वीडियो मैं हमेशा बनाते रहता हूं ताकि किसी प्रकार का डाउट ना हो, लेकिन आपको याद रखना है अगर लगातार भाग की संक्रिया दिया हो तो भाग को हल करने का जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है कौन सा होता है। जैसे उदाहरण के लिए हमें पांच भागित पांच दिया हो तो हम क्या जानते हैं कि पहले वाला संख्या को कुछ नहीं बदलते हैं, बाद में संख्या होता है उसको हम बदलते हैं। कैसे? ये भाग की संख्या को हम गुना के चिन्ह में बदलेंगे तो ये वाला जो संख्या होता है उसको हम क्या करते हैं, अंश का हर और हर का अंश में बदल देते हैं। जैसे पांच अंश में है और एक मतलब किसमें है, हर में है, तो इसको हम क्या करेंगे, एक बटे पांच करेंगे। कहने का मतलब क्या है, इसमें जहां जहां पर आपको भाग की संक्रिया दिखाई दे रहा है उस भाग की संक्रिया को आपको गुना की संक्रिया में बदलना है। और जब भी आप गुना की संक्रिया में बदलेंगे तो बाद वाले संख्या को आपको क्या करना है, अंश का हर करना है और हर का अंश करना है। उदाहरण के लिए यहां पर देख सकते हैं, इसमें बटे में कुछ नहीं, मतलब क्या मानेंगे, एक मानेंगे। ठीक है, अब इसको हम हल करेंगे। देखिए प्रश्न बहुत ही सरल सा है, इसमें हमने चार ऑप्शन लिख रखे हैं, जैसे इक्यासी है, एक है, नौ है और सात सौ उनतीस है। <coughs> इसको देखते हैं, यहां पर देखिए हम नौ लिखेंगे और हमने जो अभी तरीका बताया है, जब भी हम भाग की संक्रिया को गुना में बदलते हैं तो ये वाला जो संख्या दिख रहा होता है उसको अंश को हर करेंगे और हर को अंश करेंगे। तो यहां पर देखिए एक अंश में है तो यहां पर हम नौ को ऊपर ले जाएंगे और एक को नीचे ला देंगे। पहला वाला काम हो गया। अब इस भाग की संक्रिया को बदलते हैं तो इसको भी हम गुना के चिन्ह में बदल देंगे। अब यहां पर देखिए एक बटे नौ लिखा हुआ है, इसको भी हम बदल देंगे। क्या करेंगे, अंश में एक है उसको हर में लाएंगे और हर में नौ है उसको अंश में ले जाएंगे, तो ये भी कितना हो जाएगा, नौ बटे एक हो जाएगा। यहां पर देखिए यहां पर भी हम भाग की संक्रिया को गुना के संक्रिया में बदल दिए।
अब देखिए यहां पर अंश में नौ है और हर में एक है, क्योंकि कोई भी संख्या जिसके हर में कुछ नहीं है उसको हम एक तो मान ही सकते हैं, बटे एक लिख सकते हैं। तो इसको हमें क्या लिखना पड़ेगा, एक बटे नौ लिखना पड़ेगा। अब देखिए इस प्रश्न को आप बहुत आसानी से क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। जो जो संख्या भाग जा रहा हो उसको आप भाग दे दीजिए। निश्चित रूप से यहां पर देखिए इसका बटे कुछ नहीं, मतलब एक ही मानेंगे, मतलब सभी संख्या जो है ऊपर में, मतलब इसको हम नौ गुणित नौ गुणित नौ लिख सकते हैं और बटे में केवल एक बार नौ आया है तो एक बार नौ इसको कटा देगा तो हमारे पास दो बार नौ बच गया है, तो नौ निया कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा, जो कि पहले ही ऑप्शन में हमने लिख रखा था कि इक्यासी इसका आंसर है। तो निश्चित रूप से पहला प्रश्न तो हो गया। चलिए अब ये थोड़ा डाउट वाला जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं, क्योंकि इस प्रश्न में अक्सर गलती ये होगा कि बच्चे क्या करते हैं, यहां पर देखिए यहां पर सात भागित सात लिखा हुआ है, यहां पर भी सात भागित सात दिख रहा है, तो वो क्या करेगा, यहां पर सात एक कम सात करेगा, मतलब भाग चला गया, यहां पर केवल क्या बचा, तीन बचा, और यहां पर क्या बचा है, है ना, इसको भी सात एक कम सात कर दिया तो एक बचा, तो यहां पर क्या हुआ, तीन प्लस एक मतलब कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। ऐसा अगर आपको लगता है, अगर आपको ऐसा लगता है कि इसको ऐसा हल किया जाएगा तो ये बिल्कुल गलत तरीका है। ध्यान दीजिएगा, BODMAS का नियम क्या कहता है, BODMAS में आप देख सकते हैं, BODMAS में बी है ना, ओ डी, ठीक, उसके बाद एम ए और एस, मतलब अगर सबसे पहले आपको ब्रैकेट हल करना है, उसके बाद ऑफ को हल करना है, उसके बाद डिवाइड को हल करना है, मल्टीप्लाई को हल करना है, फिर योग को, फिर घटाव की संक्रिया को हल करते हैं। लेकिन भाई यहां पर क्या हमें ब्रैकेट दिख रहा है, ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो चिन्ह लगा है ना, इसको बोलते हैं बार कोष्टक या फिर रेखा कोष्टक, और कोष्टक को पहले हल किया जाता है। यहां पर हमने लिखा है, देखिए ब्रैकेट को सबसे पहले हल करेंगे, उसके बाद भाग की बारी आती है। तो भाई यहां पर तो कोष्टक दिया हुआ है, तो सबसे पहले हमें इस रेखा कोष्टक को हल करना है। इस रेखा कोष्टक के बारे में आपको जानना चाहिए, ये जो बार कोष्टक होता है ये भी एक प्रकार का कोष्टक है, तो सबसे पहले आपको कोष्टक को हल करना होता है, न कि आप क्या करिएगा भाग को हल करिए। अगर कोष्टक भी दिया है और भाग भी दिया है तो आप क्या करिएगा, कोष्टक को पहले हल करिए फिर भाग को हल करिए। हालांकि भाग और गुणा की संक्रिया दिया हो तो आपको भाग की संक्रिया को पहले हल करना है, लेकिन यहां पर हमें ब्रैकेट भी दिया था, है ना, बार कोष्टक के रूप में ब्रैकेट दिया था, तो इसको हम पहले हल करेंगे। हालांकि इसको गलत तरीके से हल करके आप इसमें उत्तर कुछ भी ला सकते हैं, सत्तर लाना चाहें तो सत्तर भी ला सकते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। क्या करेंगे, कई बच्चे क्या करेंगे, सात और सात को कटा देगा क्योंकि भाग है। अब ये देखिए सात और तीन क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, और दस सत्ते कितना हो जाएगा, सत्तर। ऐसा नहीं करना है क्योंकि ये सब गलत मेथड है, एकदम बेसिक तरीके से सीखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, बार कोष्टक है मतलब कोष्टक को पहले हल करेंगे, ठीक है। तो ये सात को अभी हम हल नहीं करते, ये भाग की संक्रिया को कुछ भी नहीं करते हैं। यहां पर सात लिखा है और यहां पर गुना लिखा है, इनको हम पहले हल करेंगे क्योंकि ये कोष्ठक है। तो सात और तीन कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। ध्यान ये देना है कि आपको ये नहीं सोचना है कि जोड़ की संक्रिया तो बाद में हल होती है, जोड़ और घटाव की संक्रिया बाद में हल होती है, ऐसा आपको नहीं सोचना है, क्योंकि ये जोड़ की संक्रिया नहीं है, ये कोष्टक की संक्रिया है। हालांकि जो बार कोष्टक है उसमें योग की संक्रिया है, इसलिए हमने सात और तीन क्या कर दिए, जोड़ दिया। अगर यहां पर माइनस होता तो हम इसको क्या करते, माइनस करते, तो हमने इसको जोड़ दिया। फिर यहां पर भाग की संक्रिया दिया हुआ है सात। अब देखिए हम वो नियम लगाएंगे जो BODMAS का नियम के तहत भाग और गुणा की संक्रिया हो। देखिए यहां पर गुणा की संक्रिया है और बाकी जगह भाग की संक्रिया है, तो हम क्या करेंगे, जो संक्रिया दिख रहा है जैसे सात है, अब यहां पर भाग की संक्रिया को गुणा में बदलेंगे। अभी मैंने बताया है इसको हम एक बटे सात के रूप में लिखेंगे और यहां पर गुणा है तो ये तो दस ही रहेगा, और यहां पर भाग की संक्रिया दिखाई दे रही है, इसको गुणा में बदलेंगे तो ये फिर से एक बटे सात हो जाएगा। अब क्या करेंगे, ये सात और सात तो कट गया, तो आपके पास उत्तर के रूप में कितना बचा है, दस बटे सात, जो कि कौन से ऑप्शन में है, सी वाले ऑप्शन में हमने लिख रखा था कि दस बटे सात इसका उत्तर होगा। तो निश्चित रूप से समझ आ गया होगा। अब हम उस प्रश्न को देख लेते हैं जिसमें बहुत डाउट होता है और इसे ही मैंने पूछा था। इसके बाद एक प्रश्न और है जिसको जरूर देखिएगा। अब देखिए इसको बहुत ध्यान से देखिए, इस प्रकार के प्रश्नों को जब हम हल करेंगे ना तो हमें इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है वो भी क्लियर होना चाहिए, और यहां पर हमने जो चिन्ह लगा रखा है फैक्टोरियल का उसको भी आपको समझना चाहिए। जैसे यहां पर फैक्टोरियल लगा है, देखिए अगर आप फैक्टोरियल की बात नहीं करते हैं, अगर आप फैक्टोरियल को नहीं तोड़ते हैं और गणित को हल करते हैं, तो यहां पर देखिए हम ये तो जानते हैं कि कोष्टक को पहले हल करेंगे, तो तीन गुना दो और एक कितना हो गया, तीन हो गया, और यहां पर कितना कर दिए, तीन फैक्टोरियल, तो तीन तीन नौ और नौ तीन सत्ताईस है ना, और इसमें फैक्टोरियल लगा दिए। तो ये गलत तरीका है, याद रखिए फैक्टोरियल जब भी दिया हो तो आपको फैक्टोरियल को हल करना रहता है, फैक्टोरियल का जो मतलब है उसको हल करना है, पूरा निकालना रहता है, ऐसा आप बिल्कुल भी नहीं हल कर सकते। मतलब सत्ताईस फैक्टोरियल जो दिख रहा है ये बिल्कुल गलत ऑप्शन है, ये नहीं आएगा क्योंकि ऐसा नहीं कर सकते। तो क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, हमें क्या करना है, ये जो फैक्टोरियल दिख रहा है उसको हल करना है। और फैक्टोरियल हल करने का मतलब होता है जो भी संख्या दिया हो फैक्टोरियल के रूप में उससे आगे हम क्या करते जाएंगे, संख्या को घटते क्रम में लिखेंगे। जैसे तीन है तो तीन क्या करेंगे, उसके बाद तीन गुणित दो करेंगे, उसके बाद गुणित एक करेंगे। ये फैक्टोरियल का प्रसार हो गया है। ये सिंपल सा सूत्र होता है जिसमें हम फैक्टोरियल के प्रसार करते हैं तो माइनस वन करते हुए जाते हैं। तो ये तो हो गया, माइनस वन कर किए तो आपका उत्तर आ गया। अब यहां पर देखिए फैक्टोरियल तीन का मतलब क्या हो रहा है, तीन गुणित दो गुणित एक, मतलब तीन दूनी कितना हो रहा है, छह हो रहा है, यहां पर छह आएगा। तो निश्चित रूप से इसको हम कैसे हल करेंगे, यहां पर हम तीन लिखेंगे और दो और एक को कितना हल करेंगे, दो और एक को करेंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। अब यहां पर आपको तीन फैक्टोरियल नहीं लिखना है, तीन गुणित चाहे तो आप इसको क्या कर सकते हैं, तीन गुणित दो गुणित एक लिख सकते हैं। अब एक को लिखने की आवश्यकता नहीं है, तो इतने को हम हल करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो यहां पर देखिए तीन तीन नौ करेंगे, ठीक है, और तीन दूनी छह करेंगे, और नौ छह का कितना हो रहा है, चौवन। ये देखिए नौ छह का चौवन, और चौवन हमने लिख रखा है सी वाले ऑप्शन में। अब आपको समझ आ गया होगा कि इस प्रकार के फैक्टोरियल वाले सवाल आपसे गलत नहीं होगा। तो दोस्तों इसी से संबंधित एक एक प्रश्न मैं वीडियो के लास्ट में करने वाला हूं, जिसके उत्तर आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब देखिए यहां पर हमने क्या लिखा है, एक ही प्रकार की संख्या लिखा है और भाग की संक्रिया को ज्यादा लगाया है। भाग की संक्रिया देखिए एक दो तीन बार लगाया है और गुना की संक्रिया को एक बार लगाया है। तो ऐसा लग रहा है कि जब हम भाग की संक्रिया को लगा रहे हैं तो सारे संख्याएं जो है कट जाएगा, ऐसा लग रहा है मान लिया जाए। तो हमने यहाँ पर भी आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इन चारों ऑप्शन में कौन सा उत्तर सही होगा आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो देखिए यहां पर भी आपको ये नहीं सोचना है कि दो संख्या जो है बटे में है और तीन संख्या ऊपर में है, तो ये दोनों को आप चारों को क्या कर दिए, कटा दीजिए, तो उत्तर कितना आया, सात आया। ऑप्शन ए में मैंने लिख रखा है। तो इस प्रकार के ऑप्शन आपको भी दिया जा सकता है ताकि बच्चे गलती करें, लेकिन आपको तो गलती नहीं करना है, क्योंकि आज का वीडियो आप देख रहे हैं ना, तो आपसे तो गलती होगा नहीं। और दोस्तों ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ऑल को टच कर दीजिए। चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि इसको हम कैसे बनाएंगे। अब देखिए इसको ही बनाने का बड़ा सिंपल सा तरीका है। सात दिया है, गुना का चिन्ह दिया है, गुना के चिन्ह को कुछ मत करिए, यहां पर बटे में कुछ नहीं है, मतलब बटे में हम एक मानेंगे। अब ये भाग की संख्या को आपको गुना के चिन्ह में बदल दीजिए, फिर ये क्या हो जाएगा, सात बटे एक है तो इसको आप एक बटे सात कर दीजिए। गणित को हल करने का सबसे आसान तरीका होता है, जो भी भाग की संक्रिया होता है उसको गुना के संक्रिया में बदल लेना चाहिए। अब देखिए यहां पर तो हमने इसको बदल दिया, अब इसको भी अब गुना की संक्रिया में बदलेंगे। अब ये एक बटे सात है, जबकि ये सात बटे एक था तो उसको हमने एक बटे सात किया, तो इसको हम सात बटे एक करेंगे। ये भी भाग की संक्रिया है, गुना की संक्रिया में बदलेंगे। ये भी एक बटे सात है तो इसको भी हम सात बटे एक करेंगे। तो ये सभी प्रश्न आप देख सकते हैं, भाग की संक्रिया को हमने पूरा हल कर दिया है गुना की संख्या में। अब इसको आप बहुत आसानी से हल कर सकते हैं। अब देखिए बटे में, देखिए बटे में केवल एक बार सात है और ऊपर में आपको दिख रहा है चार बार, तो ये सात और सात किसी भी सात को आप कटा दीजिए तो आपके पास सात गुणित सात गुणित सात, और सात गुना कितना बार आया है, तीन बार आया है, तो सात का आप क्या करेंगे, तीन बार गुना करेंगे, और सात का जो क्यूब होता है वो तो आपको पता है कितना होता है, तीन सौ तिरालीस, और तीन सौ तिरालीस हमने ऑप्शन सी में लिख रखा है। तो निश्चित रूप से सभी उत्तर आपको मिल गए होंगे। चलिए मैंने आपको बोला था कि इस वीडियो के लास्ट में आपको एक प्रश्न पूछने वाला हूं और वो प्रश्न बहुत ही सरल सा है। देखिएगा हमें यहां पर कुछ प्रश्न दे दिया जाए, मान लीजिए हमें दे दिया जाए दो और दो प्लस पाँच दे दिया जाए और यहां पर दे दिया जाए पांच का फैक्टोरियल, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या होगा, इसको आप लोग मुझे स्पेशल क्वेश्चन लिख करके कमेंट करिएगा ताकि मुझे समझ आ सके कि आप लोग बिल्कुल फैक्टोरियल वाले प्रश्न को समझ गए हैं और इस प्रकार के प्रश्न को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही शानदार वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलता रहता है और आपने ऐसे शानदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा ना, तो नीचे में हमारे चैनल को लोगो दिखाई दे रहा है, उसको क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही दो शानदार वीडियो आपको बगल में दिखाई दे रहा है, किसी वीडियो को क्लिक कीजिए और एक शानदार वीडियो का आनंद लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।